मैंने चर्चा किया कि आज हमारा, हमारे इतिहास लेखन की श्रृंखला में या ऐतिहासिक स्रोत की श्रृंखला में जो महत्वपूर्ण टॉपिक है वह है आपका अर्थशास्त्र, कौटिल्य का अर्थशास्त्र। कौटिल्य का अर्थशास्त्र न केवल प्राचीन भारतीय इतिहास लेखन के लिए प्रासंगिक है, बल्कि यह संपूर्ण भारतीय इतिहास लेखन और साथ ही साथ साथ ही साथ कंटेम्प्रेरी जो आपका वर्ल्ड हिस्ट्री है और जो आने वाला समय है, सबके लिए इसका इम्पोर्टेंस लगातार बना रहेगा। यह एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्रोत है जो न केवल मौर्य वंश के बारे में जानकारी देता है, बल्कि यह पूरे भारतीय इतिहास के लिए के लिए शासन प्रशासन विधि आदि के संदर्भ में, नियम कानून आदि के संचालन के लिए, नियम कानून आदि के सृजनात्मकता के लिए यह महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है। कौटिल्य का अर्थशास्त्र जो मुख्यतः सूत्र शैली में लिखा गया है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र मुख्यतः सूत्र शैली के थर्ड पर्सन स्टाइल में लिखा गया है। याद रखिएगा कि कौटिल्य का अर्थशास्त्र, कौटिल्य का अर्थशास्त्र सूत्र शैली के थर्ड पर्सन स्टाइल में लिखा गया है। यह ग्रंथ जो है यह विधिपरक ग्रंथ है जो राजशासन या विधि पर लिखा गया है। इसके माध्यम से यह जानकारी मिलती है कि शासन प्रशासन को क्या करना चाहिए, राज्य का संचालन किस तरह से किया जाना चाहिए, जो थियरी ऑफ किंगशिप राजत्व का सिद्धांत है वह किस तरह नियोजित होना चाहिए, राजा और राज्य का संबंध, राज्य और जनता का संबंध, राजा और जनता का संबंध और साथ ही साथ राजा, राज्य और जनता सब्जेक्ट प्रजा, राजा, राज्य और जनता तीनों के बीच कैसा अन्योन्याश्रित संबंध होना चाहिए, इनके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी हमको अर्थशास्त्र से मिलती है। तो अर्थशास्त्र का मुख्य विषय क्या है? विधिपरक या विधि शासन, ठीक है, हाँ, विधिपरक है या राज शासन पर आधारित है। और भारतीय इतिहास में राज विधिपरक विधि शासन पे आधारित या विधि की प्रक्रिया पे आधारित ग्रंथों में यह मनुस्मृति के बाद दूसरा सबसे बड़ा ग्रंथ माना जाता है। तो विधि शासन पे लिखा गया जो सबसे बड़ा स्रोत भारतीय इतिहास का है, जिससे हमें शासन प्रशासन आदि के बारे में जानकारी मिलती है, तो पहला आपका है प्राचीन भारतीय, हाँ, भारतीय नियम कानून पद्धति के बारे में जानकारी देता है मनुस्मृति, ये सबसे बड़ा ग्रंथ है भारतीय इतिहास का। और दूसरे नंबर पे आता है आपका अर्थशास्त्र, और इसके बाद जो अन्य महत्वपूर्ण ग्रंथ है वह आपका है कृष्णदेव राय चरित्र, कृष्णदेव राय द्वारा लिखित अमुक्त माल्यद, जो तेलुगु भाषा में लिखा गया है। कई बार पूछा जाता है कृष्णदेव राय ने जो अमुक्त माल्यद लिखा है वह तेलुगु भाषा में है, जो कि, जो कि राज शासन या विधि शासन पे महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है, ठीक है।
और कौटिल्य के अर्थशास्त्र की तुलना मुख्यतः हम मैकियावेली द्वारा रचित प्रिंस नामक ग्रंथ से करते हैं, क्योंकि उसका भी जो प्रतिपाद्य विषय है वह आपका विधि शासन या राज शासन है। तो पहला आप यह महत्वपूर्ण समझिएगा। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अर्थशास्त्र का मूल मूल या शाब्दिक अर्थ क्या होता है, ठीक है। अगर हम इसके आ, इसके फंडामेंटल कंसेप्ट पे जाएं कि इसकी मूल अवधारणा वास्तव में क्या है, क्या अर्थशास्त्र का तात्पर्य क्या होता है, क्योंकि जनरली क्या होता है कि हम जब इसको इसे इसे आर्थिक व्यवस्था से संबंधित मान लेते हैं, कई बार यह गलतियां होती हैं, तो आप समझ लीजिए कि अर्थशास्त्र का जो मूल तात्पर्य होता है यह अर्थव्यवस्था से जुड़ा नहीं होता है। अर्थ का मतलब कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो अर्थशास्त्र का शाब्दिक अर्थ है इसका मतलब क्या लिया गया समझिएगा। कौटिल्य कहता है अर्थ का मतलब होता है व्यक्तियों द्वारा, समझिएगा, व्यक्तियों आ, किसी भी भूखंड पर व्यक्तियों व्यक्तियों के द्वारा जो वासित क्षेत्र होता है उसे हम कहते हैं अर्थ। तो अर्थ क्या है? अर्थ एक प्रकार का एक प्रकार का व्यक्तियों के द्वारा वासित भूमि क्षेत्र होता है। ऐसे क्षेत्र जिस पे व्यक्ति निवास करते हैं, लोग रहते हैं, ठीक है, तो वह क्या कहलाता है? भूमि। और वो होता है भूमि और वह कहते हैं अर्थ। तो अर्थ एक प्रकार का ऐसी संकल्पना है जो व्यक्तियों के समूह द्वारा किसी भूमि पर रहने की प्रक्रिया को व्यक्त करता है, तो यह हो जाता है अर्थ। और शास्त्र क्या होता है? तो मतलब व्यक्तियों द्वारा वासित जो क्षेत्र है, ठीक है, हाँ, द टेरिटरी, हाँ, the territory that is dwelled by by the people, that is called that is called आपका इकोनॉमिक। तो यहाँ हो गया आपका अर्थ। अब आते हैं शास्त्र क्या है। शास्त्र का मतलब होता है नियम कानून, अनुपालन की प्रक्रिया या अनुपालन की पद्धति। इसका तात्पर्य हो गया कि कि ऐसी पद्धति या ऐसी आचार संहिता, ऐसी मैनिफेस्टो जो कि नियम कानून या आचार संहिता हो जिसका पालन व्यक्तियों के लिए अपेक्षित हो, वह होता है शास्त्र। तो दोनों को मिला देंगे तो हो जाएगा कि व्यक्तियों द्वारा वासित क्षेत्र जहाँ पे व्यक्ति निवास करते हों और उनके संदर्भ में प्रतिपादित जो नियम कानून होते हैं, जो उनके लिए नियम कानूनों की संरचना की गई है, उसी का अध्ययन कहलाता है अर्थशास्त्र। तो अर्थशास्त्र व्यक्तियों द्वारा शासित शासित व्यक्तियों द्वारा वासित क्षेत्र में में उनके लिए प्रतिपादित नियम कानून, उनके जीवन की जीवन जीने की जो शैली होती है, पद्धति होती है, दोनों को मिला के कहते हैं अर्थशास्त्र। तो आप समझिएगा पहला इसका अर्थ।
जहाँ तक अर्थशास्त्र की रचना की बात है, कुछ काफ़ी विद्वानों में यह एक बड़ा मूट पॉइंट रहा कि यह रचना कौटिल्य ने किया है कि नहीं, क्योंकि जिन पंद्रह अधिकरणों की बात होती है, जिन पंद्रह भागों की बात होती है अर्थशास्त्र में, उनमें प्रत्येक अधिकरण के पश्चात हम पाते हैं इसमें लिखा गया है इति कौटिल्य शास्त्रम, इति कौटिल्य अर्थशास्त्रम, या ठीक है, तो इसका मतलब होता है, इसे पता चलता है कि यह ग्रंथ कौटिल्य ने लिखा है। दूसरी बात होती है कि कि अर्थशास्त्र के अध्ययन करने के बाद हमको यह आभास होता है, हम यह, यह सहज रूप से एंटिसिपेशन कर सकते हैं कि, कि लेखक ने, जो इस ग्रंथ का मूल लेखक है, उसने बहुत जल्द ही, अभी शीघ्र ही इस पृथ्वी को नंदों से मुक्त कराया है। और नंदों से मुक्त किसने कराया था? कौटिल्य ने। तो इससे भी पता चलता है यह ग्रंथ कौटिल्य के द्वारा, कौटिल्य के द्वारा लिखा गया है। तो यही कुछ बातें हैं जिससे हमें पता चलता है कि यह ग्रंथ मूलतः कौटिल्य द्वारा लिखा गया है। सबसे बड़ी बड़ी बात यह है जो प्रॉब्लम क्रिएट करती है इस संदर्भ में, वह यह है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कहीं भी चंद्रगुप्त मौर्य का नाम नहीं मिलता है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कहीं भी चंद्रगुप्त मौर्य का नाम नहीं मिलता है, ठीक है, और न तो किसी भी मौर्य शासक का नाम मिलता है। तो इसके इसीलिए काफ़ी विद्वान एक प्रकार का शंका भी व्यक्त करते हैं, सस्पिशन व्यक्त करते हैं कि यह ग्रंथ शायद चंद्रगुप्त मौर्य के समय न लिखा गया हो। लेकिन वास्तव में इसमें जो नियम कानून का प्रतिपादन किया गया है, वह उस प्रतिपादन का जो के पीछे जो बैकग्राउंड रहा है, पृष्ठभूमि रहा है, वह यह है कि कौटिल्य का उद्देश्य यहाँ पे एक ऐसे ग्रंथ की संरचना करना था जो ग्रंथ सभी लोगों के लिए, जो ग्रंथ सभी लोगों के लिए समान रूप से मान्य हो, समान रूप से ग्राह्य हो, और जिसकी जो मूल संरचना है, जिसका जो प्रतिपाद्य विषय है, वह सबके लिए समान रूप से हितकारी और लाभकारी हो, जो राजशासन का मुख्य आधार बने, वह उस दृष्टिकोण से यह ग्रंथ लिखा गया है। इसीलिए शायद लेखक को किसी भी तत्कालीन राजा महाराजा आदि के नाम को लिखने की, उसका संदर्भ देने की आवश्यकता नहीं पड़ी। अब आते हैं दूसरी बात कि जो कौटिल्य का ग्रंथ है, यह ग्रंथ की जो शैली है, यह यद्यपि लिखित गई है सूत्र शैली में। सूत्र क्या होते हैं? सूत्र शैली का तात्पर्य होता है, सूत्र ऐसी शैली होती है कि जब, जब बड़ी बड़ी बातों को, समझिएगा, जब बड़ी बड़ी बातों को कम शब्दों में, कम, कम शब्दों में उसे पिरोया जाए, उसे कम शब्दों में कंपोज करके आपके सामने प्रस्तुत किया जाए, तो उसे कहते हैं सूत्र शैली। तो बड़ी बड़ी बातों को कम शब्दों में व्यक्त करने की जो प्रक्रिया होती है, जो पद्धति होती है, वह कहलाती है सूत्र शैली। अब सूत्र शैली के यह थर्ड पर्सन स्टाइल में लिखा गया है। अब थर्ड पर्सन स्टाइल क्या है, जिसे कहते हैं अन्य पुरुष शैली, जो कई बार पूछा गया है। यह है अन्य पुरुष शैली।
आपको पता है कि जो, आ, जो अन्य पुरुष शैली या थर्ड पर्सन स्टाइल होता है, चाहे अंग्रेजी में हो चाहे हिंदी में हो, इसका मूल तात्पर्य यह होता है कि न तो आई न तो यू बल्कि ही, ठीक है। तो जो इसमें यह कहता है, इसमें कवि या लेखक यह नहीं कहता है कि मैं कह रहा हूँ या किसी व्यक्ति के लिए कहा कि चंद्रगुप्त मौर्य कह रहे हैं, ऐसा नहीं कहते हैं, ठीक है, या कोई तुम कह रहा है, ऐसा कुछ नहीं। इसमें साफ साफ लिखा गया है कि राजा को यह कहना चाहिए, राजा को इस तरह से अपना जीवनचर्या बिताना चाहिए, राजा को, राजा को एक विशेष समय निकाल के इतिहास का अध्ययन करना चाहिए, राजा को परराष्ट्र नीति का संचालन इस तरह से करना चाहिए, राजा को राज्य के लिए सप्तांग सिद्धांत को आधार बनाना चाहिए, राजा को इस तरह से कर लेना चाहिए, ठीक है। और शासक को, अ, सा-, जो, उम, अ, कौटिल्य कहते हैं कि, कि जो राजा की जो अंगरक्षक सेनाएँ हों वह महिलाओं की सेना होनी चाहिए, राजा की अंगरक्षक सेनाएँ महिलाओं की होनी चाहिए। लेकिन मेगस्थनीज वर्णन करता है कि चंद्रगुप्त मौर्य की जो सेना थी वह महिला सेना थी, जो उसकी पर्सनल अंगरक्षक सेना थी, जो उसके पर्सनल बॉडी बॉडीगार्ड्स थे, वे क्या थे, वे महिलाएँ थी। तो कहता कौन है, मेगस्थनीज अपनी इंडिका में। लेकिन यह बात, यह बात किसने प्रस्तावित किया है, तब आंसर हो जाएगा आपका कौटिल्य का अर्थशास्त्र। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में बताया गया है कि राजा की जो पर्सनल संरक्षिकाएं हों वह महिलाएँ होनी चाहिए, लेकिन, लेकिन क-, लेकिन मेगस्थनीज अपने इंडिका में कहता है कि चंद्रगुप्त मौर्य की जो अंगरक्षिकाएं थी वे महिलाएँ थी। तो दोनों शब्दों में अंतर है, याद रखिएगा। दूसरी बात आइए, तो इसमें ऐसी बातों को समावेश किया गया है जिससे पता चले कि एक अन्य लोगों के लिए कहा जा रहा है, सामान्य जनता के लिए कहा जा रहा है कि इसे क्या करना चाहिए। तो यह एक प्रकार से थियरी ऑफ किंगशिप, एक राजत्व, राजत्व पद्धति, राजत्व की अवधारणा को स्थापित करने का प्रयास कर रही है। यह जो मूल ग्रंथ लिखा गया है, यह ग्रंथ मुख्यतः समझिएगा, यह ग्रंथ हमें सबसे पहले, सबसे पहले 1905 में इसे आर श्याम शास्त्री ने प्राप्त किया। सब 1905 में इस ग्रंथ को सबसे पहले आर श्याम शास्त्री ने प्राप्त किया। कहाँ से प्राप्त किया? त्रावणकोर में। त्रावणकोर के एक ब्राह्मण थे जिन्होंने यह ग्रंथ आर श्याम शास्त्री को गिफ्ट दे दिया, दे दिया था, उपहार में दे दिया था। और बाद में यह हल्ला हो गया कि यह ग्रंथ जो है आर श्याम शास्त्री ने खोजा है और इसे बाद में उन्होंने उन्नीस सौ नौ में, नौ में प्रकाशित किया। आगे चलकर इस ग्रंथ का अंग्रेजी अनुवाद किया, किया विद्वान, महत्वपूर्ण विद्वान है जॉली। तो जॉली ने इस ग्रंथ का अंग्रेजी अनुवाद किया। याद रखिएगा, जॉली ने इस ग्रंथ का अनुवाद किया। मैंने चर्चा पहले किया था कि फाहियान के ग्रंथ का अंग्रेजी अनुवाद किया है जेम्स लेग्गे ने। फाहियान की किताब फोक्को की का अंग्रेजी अनुवाद किया है जेम्स लेग्गे ने। जबकि जो सीयुकी जो सीयुकी ग्रंथ लिखी गई है ह्वेनसांग का, उस ग्रंथ का अंग्रेजी अनुवाद किया है सैमुअल बिल ने। और जबकि जो इत्सिंग की किताब है जिसके, जिसका नाम है भारत एवं मलय द्वीप पुंज में प्रचलित बौद्ध धर्म, इसका अंग्रेजी अनुवाद किया है तुक्कुसु ने। इसका अंग्रेजी अनुवाद किया है तुक्कुसु ने, ठीक है। तो समझिएगा, अब यह ग्रंथ मूलतः पंद्रह भागों में है जिसे अधिकरण कहा गया है। इसमें 180 प्रकरण है जिसे उपभाग कहते हैं। इसमें 6000 श्लोक लिखे गए हैं, ठीक है। तो यह तो इसके मूल संरचना की बात है। अब आते हैं थोड़ा सा हम इनके पद्धति के पहले हम थोड़ा बहुत कौटिल्य के बारे में जानते हैं। कौटिल्य के प्रारंभिक जीवन के बारे में यदि हमारे पास बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं प्राप्त होती है और जो जानकारी हमको मिलती है वो हिस्टोरिकली बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक, बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव नहीं है, ठीक है। सो हम लोग इनके अर्लियर लाइफ के संदर्भ में, ठीक है, हमारे पास एक प्रकार से कह सकते हैं लैक ऑफ ऑब्जेक्टिविटी है, यहाँ पे लैक, लैक ऑफ हिस्टोरिसिटी है, तो यहाँ पे हमको ये चीज़ कमी दिखाई पड़ती है। लेकिन सबसे पहले हेमचंद्र ने एक ग्रंथ लिखा है, उसका नाम है अभिधान चिंतामणि। अभिधान चिंतामणि ये किताब है हेमचंद्र की। हेमचंद्र के अभिधान चिंतामणि में ये क्वेश्चन पूछा भी गया है, याद रखिए सिविल में। हेमचंद्र के अभिधान चिंतामणि में चाणक्य के या कौटिल्य के कई नामों का उल्लेख मिलता है, जिससे इनकी ऐतिहासिकता की भी पुष्टि होती है। अब ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि निम्नलिखित में चाणक्य का नाम क्या नहीं था, तो याद रखिएगा कौन कौन से इनके नाम मिलते हैं। एक तो इनका नाम मिलता है आपका, पहला है आपका चाणक्य, दूसरा है कौटिल्य, तीसरा है विष्णुगोप, चौथा है वात्स्यायन, चौथा है वात्स्यायन, पांचवा है पाछिल, ठीक है, पांचवा है आपका पाछिल, पाछिल स्वामी, पाछिल स्वामी, कुटिल, द्रामिल, ठीक है, कुटिल, द्रामिल, मल्लीनाथ। कुटिल को कुटल भी लिखते हैं, कुटिल, द्रामिल और मल्लीनाथ। तो पूछेगा निम्नलिखित में कौन सा नाम इनका नहीं है, तो यार के मल्लीनाथ। इतने नाम जो हैं वो हमको कौटिल्य के मिलते हैं कहाँ पे, हेमचंद के अभिधान चिंतामणि में।
हेमचंद्र के अभिदान चिंतामणि इनके नाम मिले हैं। जहाँ तक इनके प्रारंभिक जीवन की बात है तो इनके प्रारंभिक जीवन के बारे में जो हमको जानकारी मिलती है यह मिलती है कि कौटिल्य का जो प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा हुआ है, जो ये प्रोडक्ट कहाँ के हैं, ये मुख्यतः तक्षशिला से शिक्षा प्राप्त किए हैं। और एक क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से कौन-कौन महत्वपूर्ण ऐतिहासिक व्यक्तित्व हैं जिन्होंने तक्षशिला से शिक्षा प्राप्त किया था, तक्षशिला से शिक्षा प्राप्त किया था। तो याद रखिएगा, तक्षशिला से शिक्षा प्राप्त करने वालों में कौन-कौन से महत्वपूर्ण आते हैं। तक्षशिला से शिक्षा प्राप्त करने वालों में सबसे प्रमुख व्यक्तित्व में जो आते हैं वे हैं पहले नंबर पे आपके कौटिल्य, तक्षशिला से, तक्षशिला को, तक्षशिला को न केवल भारत का बल्कि विश्व के प्राचीनतम विश्वविद्यालयों में से एक माना जाता है और भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय है। ठीक है, याद रखिएगा। तो यह, यह भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय है, जबकि नालंदा जो है वह, वह बेसिकली बौद्ध धर्म का है, यह हिंदू धर्म का है। तो यहाँ से पढ़े हुए प्रमुख व्यक्तियों में कौन-कौन आते हैं? कौटिल्य, चंद्रगुप्त मौर्य। तो पहले नंबर पे आते हैं कौटिल्य, याद रखिएगा, पूरा याद रहे, पूछेगा कौन नहीं है। कौटिल्य, चंद्रगुप्त मौर्य, जीवक, पाणिनि, प्रसेनजीत, प्रसेनजीत, वसुबंधु, प्रसेनजीत, वसुबंधु और चरक। वसुबंधु, वसुबंधु किसके काल के हैं? वसुबंधु है आपके समुद्रगुप्त के काल के। वसुबंधु और चरक, चरक जिन्होंने चरक संहिता लिखी। इतने प्रमुख व्यक्ति हैं, ठीक है, इतिहास में जिन जो मुख्यतः तक्षशिला से निकले हुए हैं। ये तक्षशिला के प्रोडक्ट हैं, ये तक्षशिला के प्रोडक्ट हैं। अब आते हैं, अगर प्रारंभिक, प्रारंभिक इतिहास को देखा जाए तो हम पाते हैं कि चंद्रगुप्त मौ-, जो चंद्रगुप्त मौर्य का प्रारंभिक जीवन रहा है, यह भी हमारे पास ऐतिहासिक स्रोत के अभाव में स्पष्ट रूप से नहीं मिल पाता है। यद्यपि बहुत सारे कथानक जैन ग्रंथों में और बौद्ध ग्रंथों में और आपका विशाखदत्त के मुद्रा राक्षस आदि में थोड़े बहुत मिलते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक नहीं मिल पाते हैं। लेकिन फिर भी अगर जितने भी कमोबेश हमारे पास स्रोत प्राप्त हुए हैं उनके आधार पे अगर इस इतिहास की पुनर्रचना करें तो हम पाते हैं कि कौटिल्य जो बेसिकली एक काले रंग के ब्राह्मण थे, जो किसी बात पर कहा जाता है किसी दानशाला, दानशाला में, में जो नंद राजा घनानंद के द्वारा के द्वारा आयोजित किया गया था, उस समारोह में भाग लेते हैं, वहाँ पे अपमानित होते हैं और अपमानित होने के बाद उसके बदला लेने के लिए उद्यत होते हैं, बदला लेने के लिए प्रयास करते हैं। और उस क्रम में जब वह जब वह जंगलों की तरफ से, जंगल की तरफ से घूम रहे थे, विचरण कर रहे थे विंध्याचल के जंगलों की तरफ से, तो कहा जाता है इनको रास्ते में, इनको रास्ते में एक स्थान पे, स्थान पे चंद्रगुप्त मौर्य की मुलाकात होती है, जो उस समय बाल्यावस्था में थे और वह अन्य जो बच्चे थे, ठीक है, उन बच्चों के साथ वह खेल रहे थे और उस खेल का नाम क्या है, राजकीलम। ठीक है, उस खेल का नाम क्या है, कई बार पूछा गया कि जब चंद्रगुप्त मौर्य से पहली बार चाणक्य की मुलाकात हुई तो चंद्रगुप्त मौर्य उस समय कौन सा खेल खेल रहे थे, राजकीलम। राजकीलम एक प्रकार का मेकिंग ऑफ द किंग है, या राजा बनने की एक प्रक्रिया है, जो राजत्व, राजत्व या बच्चे आपस में राजा महाराजा बन के शासन प्रशासन कर रहे थे, तो वह पद्धति कहा जाती है राजकीलम। ठीक है, तो इसे राजक्रीड़ा भी बोलते हैं। तो यही खेल खेल रहे थे। कहा जाता है कि जिस सेफर्ड के पास चंद्रगुप्त मौर्य थे, उससे उन्होंने एक हज़ार मुद्रा में, उससे उन्होंने एक हज़ार मुद्रा में इनको खरीदा। तो याद रखिएगा कि चाणक्य ने इनको एक हज़ार मुद्रा में खरीदा था। ठीक है, और जबकि याद रखिएगा कि अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात विजय के समय मलिक काफूर को एक हज़ार दिनार में खरीदा था, इसीलिए मलिक काफूर को कहते हैं हज़ार दिनारी, इसीलिए मलिक काफूर को कहते हैं हज़ार दिनारी, और यह एक हज़ार मुद्रा में खरीदे गए थे। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए हमको प्रारंभिक जानकारी मिली। कहा जाता है कि इसके बाद इन्होंने, कौटिल्य ने चंद्रगुप्त मौर्य की शिक्षा दीक्षा तक्षशिला विश्वविद्यालय से कराई और आगे चलकर चंद्रगुप्त मौर्य के बड़े होने के बाद जब वह अपने प्रतिरोध के रूप में, रूप में नंद वंश को समाप्त करके एक बड़े राज्य की का राज्य की स्थापना करने का प्रयास करते हैं, उसी समय पश्चिमोत्तर भारत में जो नॉर्थ वेस्ट ऑफ इंडिया है उसमें उस समय Sikandar Alexander, Alexander the great का उस समय आक्रमण हुआ था और इस समय चंद्रगुप्त मौर्य सिकंदर से सहायता लेने के लिए कहा जाता है मुलाकात करता है और इस मुलाकात का वर्णन कौन करता है, तो चंद्रगुप्त मौर्य और अलेक्जेंडर, मतलब सिकंदर के मिलने का वर्णन कौन कर रहा है, प्लूटार्क। प्लूटार्क ने अपने ग्रंथ, प्लूटार्क के ग्रंथ का नाम है लाइव्स, प्लूटार्क के ग्रंथ का नाम है लाइव्स। तो प्लूटार्क अपने ग्रंथ लाइव्स में, अपने ग्रंथ लाइव्स में चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर के मिलने का वर्णन करता है और कहा जाता है कि इस मुलाकात के दौरान चंद्रगुप्त मौर्य के के एक्सेसिव एम्बिशियस बातों को, ठीक है, हाँ, तो जो अति महत्वाकांक्षा कांक्षी बातें थी, उसकी योजनाएं थी, उन सबको सुनने के बाद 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 अलेक्जेंडर नाराज़ हो गया और अलेक्जेंडर ने उसे मृत्युदंड दे दिया और कहा जाता है कि वह वहाँ से किसी तरह अपनी जान बचा के भागता है और जान बचा के भाग के जब कौटिल्य के पास पहुँचता है, मतलब चाणक्य के पास पहुँचता है और अपनी आप बीती सुनाता है, तो कौटिल्य बड़ा प्रसन्न होते हैं, खुश होते हैं और कौटिल्य कहते हैं उसके भाग के आने की घटना को वो बहुत ही तवज्जो देते हैं और कहते हैं, वहाँ पे कमेंट देते हैं कि एक राजा में, कहते हैं एक राजा में शेर की दहाड़, एक राजा में शेर की दहाड़ और लोमड़ी की चालाकी दोनों होनी चाहिए। कहते हैं एक राजा में शेर की दहाड़ और लोमड़ी की चालाकी दोनों होना चाहिए। जब सिकंदर का पश्चिमोत्तर भारत से पलायन होता है, जब सिकंदर रिट्रीट करता है, वापस जाता है, तो वापस जाने के बाद इन्होंने सबसे पहले क्या किया, सबसे पहले पश्चिमोत्तर भारत को जीतने का प्रयास किया। पश्चिमोत्तर भारत को जब जीत जीतते हैं तो पश्चिमोत्तर भारत को जीतने के पश्चात पश्चात इन्होंने हिमालय प्रदेश के राजा पर्वतक की सहायता से से पूर्वी भारत पे अभियान करते हैं और नंदों को पराजित करके, नंदों का विनाश करके एक साम्राज्य की स्थापना करते हैं। नंदों का विनाश करके साम्राज्य की स्थापना करते हैं। इस संदर्भ में भी बहुत सारे कथानक हैं, कुछ हमको महाबोधि वंश में मिलते हैं, कुछ हमको परिशिष्ट पर्वन में मिलते हैं, तो बहुत सारे कथानक इस संदर्भ में मिलते हैं जो चंद्रगुप्त मौर्य के लिए समय मैं आगे इसमें बताऊंगा। कहा जाता है इसीलिए जो पश्चिमोत्तर भारत में वास्तव में जो कार्य चंद्रगुप्त मौर्य ने किया या जिस सरलता से चंद्रगुप्त मौर्य ने नेशनल इंटीग्रेशन करने में सफलता प्राप्त किया, उस कार्य के संदर्भ में रायचौधरी का बड़ा फेमस कथन है। रायचौधरी कहते हैं कि यदि यदि पश्चिमी भारत में भारत में सिकंदर चंद्रगुप्त मौर्य का अग्रज रहा तो पूर्वी भारत में उसका अग्रज या पूर्वी भारत में यह कार्य महापद्मनंद ने किया। मतलब सिकंदर के जाने के पश्चात सिकंदर ने भले ही एक औपनिवेशिक प्रक्रिया के तहत, एक कॉलोनियल प्रोसेस के तहत भारत में कम ही समय तक के लिए राज्य किया हो, प्रशासन किया हो, शासन किया हो, लेकिन उसने इसका पहली बार भारतीय संस्कृति का या भारतीय जो पॉलिटिकल सिचुएशन था उसको कहीं न कहीं कॉलोनियल इंटीग्रेशन करते हुए, उसको औपनिवेशिक एकीकरण करते हुए उसे एकता का सूत्र सूत्र प्रदान करने का प्रयास किया और उसमें एक प्रकार से पश्चिमोत्तर क्षेत्रों में पश्चिमोत्तर क्षेत्रों में नेशनल इंटीग्रेशन, राजनीतिक एकीकरण की प्रक्रिया का जो प्रारंभिक बीजारोपण ओरिजिनेशन होता है उसका श्रेय सिकंदर को दिया जाता है।
क्योंकि सिकंदर ने जाने के पश्चात जाते समय पूरे पश्चिमोत्तर प्रांत जितने प्रांत जीते गए थे सभी को मिला के चार भागों में बांट दिया। ठीक है, कुछ को आम्भी को दिया, कुछ को उन्होंने पोरस को दिया, कुछ को उसने पिथोन को दिया, तो इन सबको उन्होंने बांट दिया। और बांट के पहली बार जो छोटे छोटे राज्य बहुत सारे पश्चिमोत्तर क्षेत्र में थे उनको एकीकृत करके चार खंडों में बांट दिया। तो एक प्रकार से उनमें राजनीतिक एकीकरण की, की पहली प्रवृत्ति या प्रारंभिक बीजारोपण देखा जा सकता है। इसीलिए तो अब कहते हैं कि इसके बाद सिकंदर के पश्चात चंद्रगुप्त मौर्य का शासन प्रशासन आपका स्थापित होता है। अब आते हैं तो यह तो इनके प्रारंभिक जानकारी है, खासकर कौटिल्य और चंद्रगुप्त मौर्य आदि के संदर्भ में। कहा जाता है कि कौटिल्य अपने अंतिम समय में चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु के पश्चात पश्चात कौटिल्य जो पहले चंद्रगुप्त मौर्य के के प्रधानमंत्री थे, मंत्रिपरिषद के अध्यक्ष थे, तो प्रधानमंत्री थे, कहा जाता है कि इनके पश्चात जब चंद्र जब चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु हुई तो उसके कुछ समय पश्चात भी पश्चात भी कौटिल्य ही इनके प्रधानमंत्री बने रहे, लेकिन उसके बाद खल्लाटक को बना दिया गया, खल्लाटक, और उसके बाद बना दिया गया राधगुप्त को। तो रात पहले पहले आए कौटिल्य, समझिएगा प्रधानमंत्री का क्रम पूछेगा तो पहले नंबर पे आएंगे कौटिल्य, फिर आपके आएंगे कौटिल्य के बाद आपके आ जाएंगे खल्लाटक, और खल्लाटक के बाद आएंगे राधागुप्त या राधगुप्त। ये तीन प्रधानमंत्री क्रमशः बनते हैं। कहा जाता है कि इसी के बाद एक अन्य मंत्री इसी समय हुए थे, जिस मंत्री की नियुक्ति, ठीक है, जिस मंत्री की नियुक्ति जो थी वह कौटिल्य के कहने पर ही हुई थी, कौटिल्य के सिफारिश से हुई थी, उनका नाम था सुबंधु। कहा जाता है जो सुबंधु थे उनकी नियुक्ति तो कौटिल्य ने कराया था, लेकिन बाद में सुबंधु ने क्या किया, सुबंधु कौटिल्य के खिलाफ ही षड्यंत्र रचने लगे और जिसके फलस्वरूप बिंदुसार ने उनको प्रधानमंत्री पद से हटा दिया। ठीक है, और और उनको तरह मतलब उनके लिए कहा जाता है कि सुबंधु के कहा से ही से ही उनका जो महत्व था वह प्रशासन में शासन में कम हो गया, जिससे दुखी होकर कौटिल्य ने राज्य को छोड़ दिया और कौटिल्य चले गए जंगल में। यद्यप कहा जाता है कि बाद में बाद में सुबंधु को और बिंदुसार को दोनों को इस बात का पछतावा हुआ और वो लोग कौटिल्य को मनाने के लिए भी गए। कौटिल्य से उन्होंने माफ़ी उफी जाके माना, लेकिन कौटिल्य ने कहा कि माफ़ कर दिए हैं, जाइए, लेकिन अब आएंगे नहीं, अब राज्य फाज्य छोड़ दिए, तो राज्य अपना छोड़ के चले गए। तो यह जानकारी हमको मुख्यतः कौटिल्य के संदर्भ में प्रारंभिक मिलती है। अब आते हैं जहाँ तक जहाँ तक अर्थशास्त्र का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य है, ऐतिहासिक दृष्टिकोण से अगर देखें हम तो हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू इसमें इसमें महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। एक तो देखिए शासन प्रशासन के बारे में इसमें महत्वपूर्ण जानकारी मिल रही है।
राजा राज्य का संबंध, राजा और प्रजा के संबंधों की चर्चा हो रही है, थियरी ऑफ किंगशिप, राजत्व के सिद्धांत की चर्चा हो रही है। अगर राजत्व के सिद्धांत के संदर्भ में देखें तो कौटिल्य का अर्थशास्त्र जो है यह मुख्यतः इनलाइटेंड डेस्पोटिज्म या प्रबुद्ध निरंकुशतावादी शासन का समर्थक रहा है। कौटिल्य जो हैं एक मजबूत शासन तंत्र की स्थापना पर बल देते हैं। कौटिल्य मुख्यतः इस संदर्भ में कौटिल्य का जो, जो दृष्टिकोण है वह पूरी तरह से अतिराष्ट्रवादी दृष्टिकोण है। कौटिल्य एक मजबूत शासन तंत्र, एक मजबूत मजबूत निरंकुश शासन, राजतंत्रात्मक शासन के पक्षधर रहे हैं। लेकिन कौटिल्य ने जो डेस्पोटिज्म की बात तो किया है, निरंकुशता की बात तो किया है, लेकिन राजा को विवेकशील प्राणी मानते हैं, राजा को बौद्धिक मानते हैं, राजा को रेशनल मानते हैं, राजा को प्रजा हितैषी होने की बात करते हैं। इसीलिए राजा पर प्रबुद्धता, रेशनालिटी, बौद्धिकता का आरोपण करते हैं। कहते हैं राजा को, राजा चूंकि इस संसार में, इस संसार का एक महत्वपूर्ण व्यक्तित्व होता है, इस संसार का प्रथम प्राणी होता है जो राज्य करता है। लेकिन एक बात देखिएगा कि कौटिल्य डिवाइन ओरिजिन थियरी को, को नकारते हैं। कौटिल्य दैवी उत्पत्ति के सिद्धांत विश्वास नहीं करते हैं, इसीलिए कौटिल्य राजतंत्र का दैवीकरण नहीं करते हैं और न राजा का दैवीकरण करते हैं। तो मौर्य वंश की एक विशेषता है कि मौर्य जो शासन है या मौर्य शासन, ठीक है, divine origin theory of state में विश्वास नहीं करता है, लेकिन गुप्त काल जो है वह divine origin theory theory related to state में विश्वास करता है। तो गुप्त काल दैवी उत्पत्ति के सिद्धांत में विश्वास करता है, दैवीकरण की बात करता है, लेकिन मौर्य काल नहीं करता है। दूसरी बात समझिएगा, जो यह शासन पद्धति है, राजा में प्रबुद्धता और विवेकशीलता की की बात करते हैं और कहते हैं राजा को प्रबुद्ध विवेकशील होना चाहिए, राजा को अपन जो राजा को जो भी कार्य करना चाहिए वो जनता के हितों के अनुरूप जनता के लिए कार्य करना चाहिए, जन जन कल्याण को प्रमुखता देना चाहिए। इसीलिए कहते हैं कि राजा को वह कार्य करना चाहिए जो प्रजा के हित में हो, न कि स्वयं राजा के हित में। वह कहते हैं कि प्रजा हित में जो हो राजा उसको वह संपादित करे, जो प्रजा के लिए अच्छा हो वह कार्य करे, जो राजा के लिए अच्छा हो वह नहीं। तो राजा के स्थान पर उन्होंने क्या कहा, उन्होंने प्रजा को महत्व दिया, तो जन कल्याण की भावना को उन्होंने प्रमुखता प्रदान किया। जैसा कि आगे चल के हम बलबन की थ्योरी में देखते हैं, बलबन भी अपने को निरंकुश शासक मानता है। बलबन पूरी तरह से निरंकुश है, स्वेच्छाचारी है। वह कहता है कि सुल्तान जो है वह ईश्वर की प्रतिछाया है, नियाबत खुदाई है। सुल्तान जो है इस संसार में ईश्वर का प्रतिबिंब है। संसार और और वह ईश्वरीय ईश्वरीय प्रतिछाया होने के कारण संसार में वह ईश्वरीय कृपा का विशेष भंडार होता है, इसलिए आम जनता को उसकी समानता करने का कोई अधिकार नहीं होता है और इस आधार पे आम जनता को उसके कार्यों का विरोध करने का भी अधिकार नहीं होता है। एक प्रकार से जो जो सुल्तान है वह ईश्वरीय निरंकुशता का या ईश्वरीय स्वेच्छाचारिता का साक्षात प्रतिबिंब है, जो पृथ्वी पर शासन प्रशासन या ईश्वर का प्रतिनिधित्व करता है, रिप्रेजेंटेशन करता है, ठीक है। लेकिन फिर कहता है बलबन, कहता है लेकिन राज्य तो तभी तक मजबूत रह सकता है, राज्य तो तभी तक स्थायित्व रह सकता है जब तक कि आप प्रजाहित को, जन कल्याण को महत्व देंगे। इसीलिए अपने पुत्र बुगरा खान से कहता है कि जब तक जब तक राजत्व के प्रति, राज्य के प्रति, राजा के प्रति या सुल्तान के प्रति जनता की सहानुभूति बनी रहेगी तभी तक राज्य स्थिर रहेगा। इसलिए जन कल्याण को प्रमुखता प्रदान करो, जन कल्याण को हमेशा आगे रखना चाहिए। तो यह बात कौन करता है? बलबन करता है। तो बलबन भी प्रबुद्ध निरंकुशता की बात करता है, अलाउद्दीन खिलजी भी प्रबुद्ध निरंकुशता की बात करता है, ठीक है। तो प्रबुद्धता का आवरण ये लोग स्थापित करते हैं, प्रबुद्धता की बात के, के पोरीफरी में रह के राज्य प्रशासन संचालन स्थापित करते हैं, तो ये आपके प्रबुद्ध निरंकुशतावादी शासक कहलाते हैं। तो प्रबुद्ध निरंकुश शासक समझिएगा, अगर सही मानिए तो आपका जो अकबर भी है वो भी प्रबुद्ध निरंकुश शासक ही हैं, ठीक है। तो क्योंकि इस्लामिक शासन व्यवस्था में राज्य की सर्वोच्चता होती ही थी, अब चूंकि राजा अपने विवेक से और बुद्धि से कार्य करता था इसलिए प्रबुद्ध निरंकुशता है, ठीक है। जैसे आप देखे होंगे जो जादो जियांग की थियरी है, जादो जियांग कहता है, जो माओइज्म की थियरी है माओवाद में, वो कहता है मास लाइन कम्युनिकेशन का सिद्धांत देता है, जिसमें कहा जाता है कि शासन प्रशासन को कोई भी नियम कानून संचालित करते समय, कोई भी नियम कानून बनाते समय, सृजन करते समय या स्थापित करते समय पहले जनता, जनता, जनता में जनता की भागीदारी देखना चाहिए, जनता के में पब्लिक अवेयरनेस कराना चाहिए, जनता में रेफरेंडम कराना चाहिए और उसके बाद जिस मत या प्रस्ताव के संदर्भ में जन-, जनता, जनता की सहमति हो वही मत नियम या प्रस्ताव स्थापित करना चाहिए। तो इसे कहते हैं मास लाइन कम्युनिकेशन, इसको कहते हैं मास लाइन कम्युनिकेशन का सिद्धांत। अब आते हैं तो राजत्व थियरी में मुख्यतः यह प्रबुद्ध निरंकुशता, इनलाइटेंड डेस्पोटिज्म की बात करता है। राज्य के लिए यह कौटिल्य का जो मुख्य सिद्धांत है वह सप्तांग थियरी है। सप्तांग थियरी राज्य को, राज्य के सात मुख्य तत्व मानता है और राज्य को इन्हीं सातों तत्वों से युक्त मानता है। सप्तांग थियरी में राज्य के सात तत्व माने गए हैं और सातों से समन्वित प्रक्रिया को ही राज्य कहा गया है। इसमें स्वामी, स्वामी अमात्य मतलब मंत्री, स्वामी अमात्य जनपद, कोष, दुर्ग, दंड, दंड मतलब होता है सेना, ठीक है, मित्र और, ठीक है, कोष, दुर्ग, दंड और मित्र। तो स्वामी अमात्य जनपद, ठीक है, कोष, दुर्ग, दंड और मित्र, ये जो सात हैं, कहा गया है कि इन्हीं के आधार पे राज्य को संपादित किया जाता है और राज्य के लिए सातों अंग महत्वपूर्ण हैं। इसी को कहते हैं सप्तांग थियरी। और इस सप्तांग थियरी का कौटिल्य के अर्थशास्त्र के छठे अधिकरण में उल्लेख मिलता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, कहाँ मिलता है? छठे अधिकरण में इस सप्तांग सिद्धांत का उल्लेख मिलता है। शुक्रनीति सार में जो शुक्रनीति ने लिखा है उसमें इन सातों अंगों की तुलना मनुष्य के मनुष्य के सात अंगों से की गई है। इन सातों अंगों की तुलना मनुष्य के सात अंगों से की गई है। याद रखिएगा। इसी तरह कौटिल्य का जो अगला सिद्धांत महत्वपूर्ण है वो मंडल सिद्धांत है। मंडल सिद्धांत जो है इसमें बारह मंडल क्या होता है? मंडल एक प्रकार का देशों का समूह होता है। मंडल का मतलब क्या होता है? देशों का समूह, अ ग्रुप ऑफ कंट्रीज। तो जो देशों का समूह होता है इसमें कौटिल्य ने बारह प्रकार के देशों का वर्णन किया है। बारह प्रकार के देशों का उन्होंने एक प्रकार से देशों के संदर्भ में नियम कानून स्थापित करने के संदर्भ में उन्होंने बारह समूहों की बात किया है और बारह समूह के अंतर्गत इनको प्रस्तावित किया है, इनको नियोजित किया है और कंपोस्ट करके कहते हैं, जिसमें एक होता है मित्र होते हैं, दूसरे अरिमित्र होते हैं, तीसरे मित्र मित्र होते हैं, फिर आपके अरिमित्र मित्र होते हैं। मतलब यह नियम कानून स्थापित करने की एक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से वास्तव में परराष्ट्रीय नीति भी संपादित होती है। जो एक देश का दूसरे देश के साथ डिप्लोमेटिक संबंध होता है उनकी बात इसी में हमको कहाँ मिलती है? हमको मुख्यतः यह मंडल सिद्धांत और जो, जो उनका जो उनका षाड़गुण्य नीति है इसके अंतर्गत मिलता है। तो परराष्ट्र के, के संबंधों के संदर्भ में दूसरे देशों के साथ जैसा संबंध स्थापित होता है उसके अंतर्गत क्या होता है, कैसे क्या किया जाना चाहिए, इसकी बात कहाँ करते हैं? मंडल और आपके षाड़गुण्य नीति में। मंडल में कहते हैं कोई भी जो राज्य होता है, ठीक है, उसको मित्र बनाए रखना चाहिए पड़ोसियों को आदि को। और जो कहते हैं कि इस नीति के तहत किसी भी देश का, समझिएगा, किसी भी देश का जो पड़ोसी होता है वह क्या होता है? वह उसका दुश्मन होता है। तो पड़ोसी जो किसी भी देश का पड़ोसी होता है अरिमित्र, ठीक है, किसी भी देश का पड़ोसी जो आपके जो समीपवर्ती देश होंगे या जो आपके समीपवर्ती जो घर होगा, नेबर होंगे, वे आपसे हमेशा प्रतिस्पर्धा की भावना रखेंगे, तो वो आपके मित्र नहीं होंगे बल्कि वो हमेशा आपके दुश्मन या प्रतिस्पर्धी कहलाएंगे। इसके बाद कहा जाएगा, फिर कहता है कि आगे कहता है अरिमित्र, ठीक है, लेकिन कह रहा है कि जो अरि, जो इस, इसके बाद होगा, अरिमित्र के बाद समझिएगा, मतलब कि आपके पड़ोसी के बाद वाला जो पड़ोसी होगा वह मित्र का मित्र होगा, मतलब आपका मित्र होगा, उसे क्या कहा जाएगा? वह आपका होगा मित्र मित्र। तो पड़ोसी के बाद वाले का क्यों? क्योंकि पड़ोसी के बाद वाला जो घर होगा वो आपका क्यों मित्र होगा? क्योंकि उसके लिए जो आपका जो पड़ोसी है और दूसरा वाला जो है उसके लिए आपस में पड़ोसी हैं दोनों, तो दोनों में संबंध खराब होगा, तो वह आपसे मित्रता करेगा। इसको कहते हैं आपका अरिमित्र और मित्र मित्र की संकल्पना। इसके बाद बहुत सारा इसकी संकल्पना आगे व्यक्त की गई है।
जैसे कि एक सिंपल है, देखिए भारत और पाकिस्तान दोनों मित्र में, दोनों पास पास हैं, नेबर हैं, दोनों में संबंध खराब है, ठीक है, ठीक है, तो दोनों क्या हैं आपके अरि हैं, भारत के लिए वह अरि मित्र है, मतलब आपका दुश्मन देश है, हाँ। लेकिन इसके बगल में जो आपका है अफगानिस्तान है, वह भारत का मुख्य मित्र है, क्योंकि वह पाकिस्तान का दुश्मन है। ईरान है, पाकिस्तान से संबंध अच्छा नहीं है, इसीलिए भारत का ज़्यादा अच्छा मित्र है। हाँ, देखिए भारत और चाइना सटे हैं तो भारत और चाइना में संबंध खराब है, खराब है। तो ऐसे ही देश होते हैं, ऐसे होते हैं, जबकि देखिए वहीं बगल में जो तिब्बत है भारत का अच्छा संबंध है। तो कुल मिला के यह संकल्पना कहलाती है, यही आपका है मंडल सिद्धांत के अंतर्गत देखते हैं। जो परराष्ट्रीय नीति इनकी है, इसमें जैसे संधि होता है कि दो देशों के बीच में संधि स्थापित करना, ठीक है। इसी तरह विग्रह का मतलब होता है दो देशों के बीच में संबंध को समाप्त करने की प्रक्रिया, उसको कहलाता है विग्रह। इसी तरह कहलाता है यान, यान का मतलब होता है किसी देश पे आक्रमण करना। आसन, आसन का मतलब होता है किसी नियम कानून के संदर्भ में देशों के बीच में मौन, साइलेंस की स्थिति। साइलेंस की स्थिति एक प्रकार का क्या है, एक प्रकार की यह स्थिति जो है यह निरपेक्षता की स्थिति है। यह एक प्रकार से neutrality, the policy of neutrality को व्यक्त करता है। जैसे गुटनिरपेक्षता, तटस्थता की नीति हो आपका, हाँ, या इसको कहते हैं आपका जो अहस्तक्षेप की नीति, ठीक है, policy of laissez faire, policy of laissez faire. तो ये एक प्रकार से अहस्तक्षेप की नीति है, जैसे जॉन लॉरेंस ने आपका मैसूर के संदर्भ में किया था। तो ऐसे बहुत सारी नीति हैं। इसी तरह आपका जो संश्रय है, हाँ, दूसरों के आश्रय में अपने को रखना, यह भी एक प्रकार के परराष्ट्रीय नीति हो सकता है। कोई ज़्यादा आपको परेशान करे, किसी मजबूत देश के संरक्षण में चले जाइए, आजकल यही हो रहा है। हाँ, इसी तरह द्वैधी भाव रखना, हाँ, एक दूसरे राज्यों से एक, एक दूसरे राज्यों में संधि कराने का प्रयास करना, इससे भी आपका वर्चस्व विश्व इतिहास में बनेगा। देखते नहीं है, आए दिन लोग कहते रहते हैं कि हम कश्मीर पर मध्यस्थता करने के लिए तैयार हैं, हम ये करना चाहते हैं, हम वो करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है, यह भी एक प्रकार के जो राष्ट्रीय नीति है, परराष्ट्रीय नीति है, डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप है, दो देशों का एक दूसरे से संबंधों की प्रक्रिया को व्यक्त करने की पद्धति है। खासकर फॉरेन अफेयर्स, फॉरेन अफेयर्स मिनिस्ट्री के लिए ये सब, इनका सबका ज्ञान रखना महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इन सब का नॉलेज ज़रूरी है, नहीं तो आप परराष्ट्रीय मामले के अच्छे जानकार नहीं कहलाएंगे। कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में, में अन्य जो पद्धतियों का प्रयोग किया, जैसे आपका चाहे राजदूत व्यवस्था हो, हाँ, तो आपका सिस्टम ऑफ एम्बेसडर्स हो, या आपका जो विजयी राजा के प्रकार हो, ठीक है, इसी प्रकार युद्ध के प्रकार हो आदि की चर्चा, गुप्तचर जो इमेजरी सिस्टम की बात किया है, सबके बारे में विस्तृत जानकारी देते हैं। इसमें आते हैं, ये सबसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो राजदूत व्यवस्था है, एम्बेसडर्स हैं, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में तीन प्रकार के राजदूतों का उल्लेख मिला है। पहला है निशिष्टार्थ, निशिष्टार्थ, दूसरा है परिमितार्थ और थर्ड वन is शासनहार। ठीक है, निष्कृष्टार्थ का मतलब होता है असीमित अधिकार वाले, असीमित अधिकार वाले राजदूतों को कहते हैं निष्कृष्टार्थ। इसका मतलब होता है कि ऐसे राजदूत जो जिस देश का, अपने देश का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं किसी दूसरे देश में जाकर, उनके पास असीमित अधिकार हो, वो बहुत ज़्यादा ही राष्ट्रहितैषी हो, राष्ट्र प्रेमी हो, और दूसरी बात वह राष्ट्र के लिए उनको बहुत ज़्यादा समझदार हो, बहुत समर्पित हों और बहुत ज़्यादा उनको ज्ञान नॉलेज हो, तो वे ऐसे व्यक्ति होते हैं जो पूरी तरह राष्ट्र के समर्पित होते हैं, लोग होते हैं जिन पे राष्ट्र पूरा विश्वास करता है। तो ऐसे व्यक्ति निष्कृष्टार्थ कहलाते हैं, जिन्हें विदेशों में जाकर दूसरे देशों के साथ कोई भी संबंध, कोई भी नियम कानून स्थापित करने में किसी अन्य प्रकार के के या किसी अन्य व्यक्ति के आदेशों का, आदेशों या उसकी इच्छाओं इच्छाओं का इंतज़ार नहीं करना पड़ता। ये स्वयं में सक्षम होते हैं, ये इनके पास असीमित अधिकार होते हैं, कोई भी निर्णय स्वयं ले सकते हैं, तो इन्हें निर्णय लेने की छूट होती है, ये कहलाते हैं निष्कृष्टार्थ। परिमितार्थ, परिमित करना, परिमित मरना कर, करने का मतलब होता है टू रिड्यूस समथिंग, किसी चीज़ को सीमित करना। ठीक है, तो जो, जो ये ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनके अधिकारों को रिड्यूस्ड कर दिया गया होता है, जिनके अधिकारों को सीमित कर दिया गया होता है, इनका अधिकार क्षेत्र वहीं तक होता है जहाँ तक उन्हें देश कहता है, शासन प्रशासन जितना उनको बता के भेजता है वह उसके अंतर्गत ही कोई निर्णय ले सकते हैं। तो वह कुछ मामलों तक, सीमित मामलों में निर्णय लेने की उनके पास अधिकार होता है, इसे कहते हैं परिमितार्थ। और तीसरे होते हैं शासनहार, they are just like the messengers only. इनका मुख्य कार्य जो होता है यह केवल अपने देश के से जो बातें कहना है, जो लेटर पहुंचाना है, जो संधि समझौता के मसौदा पेश करना है, उतना जाके पहुंचाते हैं। वहाँ से जो निष्कर्ष आता है उसको ला जाके आपके यहाँ दे देते हैं। ये स्वयं कोई निर्णय नहीं लेते हैं, इन्हें कहते हैं शासनहार। ठीक है, तो शासनहार केवल संदेशवाहक के रूप में होते हैं। अगला आइए अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों में देखिए, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों की बात की उनमें एक अन्य महत्वपूर्ण है विजयी राजा। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में तीन प्रकार के विजयी राजा का उल्लेख किया है। ठीक है, तो यहाँ पे three types of victorious kings की बात की गई है। वे कौन कौन से होते हैं विजयी राजा के प्रकार? तो तीन प्रकार के जो विजयी राजा हैं उनमें पहले नंबर पे आते हैं धर्म विजयी, दूसरा आते हैं लोभ विजयी और तीसरे आते हैं तीसरे आते हैं असुर विजयी।
धर्म विजयी वे राजा होते हैं, कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार धर्म विजयी वे वे राजा होते हैं जो राजा किसी क्षेत्र पे, किसी देश पे आक्रमण करते हैं, वहाँ पे अधिकार, वहाँ पे उसको जीत लेते हैं। जीतने के बाद वे धर्मपूर्वक, नियम अनुशासन पूर्वक उस राज्य को फिर से माफ़ कर देते हैं, उससे कर उपहार आदि लेकर स्वस्थ तरीके से, हाँ, प्रसन्नतापूर्वक उसको नुकसान बिना पहुँचाए छोड़ देते हैं अपनी अधीनता में करके। ऐसे ऐसे राजा को कहते हैं धर्म धर्म विजयी राजा, या ऐसी पद्धति को कहते हैं धर्म विजयी। ठीक है, तो आप देखे होंगे कि धर्म विजयी की जो पद्धति है, यह जो समुद्रगुप्त का दक्षिणी अभियान था, जिसका उल्लेख प्रयाग प्रशस्ति के उन्नीसवीं और बीसवीं पंक्ति में मिलता है, वहाँ पे इसकी चर्चा हो हो रही है। और इतिहासकार राय चौधरी ने रघुवंश में, कालिदास के रघुवंश में वर्णित अयोध्या के राजा इक्ष्वाकुवंशी राजा जो रघु ने दक्षिण के राजा महेंद्र को पराजित करने के बाद उनके राज्य को फिर से छोड़ दिया था, उस नीति से इसकी तुलना करते हुए इसे धर्म विजय की संज्ञा प्रदान करते हैं। तो धर्म विजय की संज्ञा वहाँ दी जाती है। इसी तरह जो हर्षवर्धन का युद्ध है, हर्षवर्धन का सिंध का विजय है, उसको भी धर्म विजय की संज्ञा दी जाती है। धर्म विजयी राजा की चर्चा कालिदास ने अपने ग्रंथों में भी किया है, का, का अर्थशास्त्र में भी इन, इनकी चर्चा हो रही है। तो एक तो धर्म विजयी हो गए, बाद में चल के कहा जाता है कि जो भारत में फ्यूडलिज्म का विकास हुआ, जो भारत में सामंती संरचना का विकास हुआ, सामंतवादी ढांचे का विकास हुआ, इसमें राजाओं के जो धर्म विजय की अवधारणा है यह महत्वपूर्ण योगदान देती है। ओवरऑल जब हम सामंतवाद की बात करेंगे तो इस पर और डिटेल चर्चा करेंगे। दूसरा, लोभ विजयी ऐसे व्यक्ति होते हैं, ऐसे राजा होते हैं जो किसी क्षेत्र को, किसी देश को जीतने के बाद वहाँ से वहाँ से कर उपहार के साथ साथ, ठीक है, उनकी भूमि को, उनके भूखंड पे अधिकार कर लेते हैं, उनसे अन्य चीज़ें ज़बरदस्ती प्राप्त कर लेते हैं, वे कहलाते हैं आपके लोभ विजयी। ठीक है, जो लोभ बस बस आपका विजय करते हैं। जैसे तीसरे क्या है, तीसरे आपके हैं असुर विजयी। असुर विजयी क्या होते हैं? असुर विजयी वे लोग होते हैं जो कर उपहार भूखंड से भी संतुष्ट नहीं होते हैं, बल्कि ऐसे राजा जो होते हैं वे वे वहाँ के बहुत सारे द्रव्य राजकोष पे अधिकार कर लेंगे, द्रव्य पे अधिकार कर लेंगे, भूखंडों पे अधिकार कर लेंगे, उनकी स्त्रियों पे अधिकार कर लेंगे, जबरन विवाह कर लेंगे, इन सब की पद्धति के माध्यम से या उठा ले जाएंगे। तो ऐसे लोग कहलाते हैं असुर विजयी, ये कहलाते हैं असुर विजयी। और याद रखिएगा जो असुर विजय विवाह है, असुर विवाह है, कौटिल्य ने असुर विवाहों को राजपूतों के लिए, राजपूतों के लिए मान्य मान्य किया है, राजपूतों के लिए उन्होंने विधि सम्मत माना है। तो असुर विवाह को उन्होंने राजपूतों के लिए विधि सम्मत कहा है। ठीक, अगला आ जाइए।
युद्ध के प्रकार। कौटिल्य युद्ध की चर्चा करता है और युद्ध की चर्चा करते समय कौटिल्य ने तीन प्रकार के युद्धों की चर्चा किया है। पहला कौन सा युद्ध है? प्रकाश युद्ध, दूसरा है कूट युद्ध और तीसरा है तीक्ष्ण युद्ध। प्रकाश युद्ध क्या है? प्रकाश सीधे सीधे पता चल रहा है कि जहाँ पे खूब लाइट वाइट लगा दिया जाए, इसका मतलब है कि ऐसा युद्ध जिसमें दिन और स्थान नियत कर दिया जाए, समझिएगा, ऐसा युद्ध जिसमें दिन और स्थान नियत करके युद्ध किया जाए किया जाए, बता दिया जाए कि इस डेट को यहाँ पे मिलेंगे, वहीं आ जाना, ठीक है। तो सामने सामने खुले में युद्ध करना कहलाता है आपका प्रकाश युद्ध। दूसरा कहलाता है कूट युद्ध। कौटिल्य कहता है कि प्रकाश युद्ध तब करना चाहिए जब आप मजबूत रहिए, तभी चैलेंज दीजिए, ये नहीं आप चैलेंज दे दीजिए, आया आपको पीट के चला गया, तो इस युद्ध से क्या फ़ायदा आपको। तो ऐसे कंडीशन में प्रकाश युद्ध से बचने का प्रयास कीजिए। अगला दूसरा क्या है? कूट युद्ध। कूट युद्ध क्या है? कूट मतलब होता है कूटनीति, कूटनीति। अब कूटनीति क्या है? कूटनीति का तात्पर्य होता है कि जैसे जैसे छोटी सेना को बड़ी सेना दिखा देना, चार ठो तोप लेके आए हो ऐसा उसको दिखाना जैसे दस बीस तोप लगे, दो तीन तोप उसमें चल रहा है, दस बीस तोप आप ऐसे खाली लेते जाओ, वहीं पे खड़ी कर दो, देखने वाला लगे कि बीस तोप लेके आया है, हाँ भले न चले एक भी, तो बंदूक लेके जाओ, उसमें गोली एक भी न लेके जाओ, हाँ सारी बंदूक ऐसे ही आगे टांग दो, एक में केवल गोली रखो, तो उन्नीस बीस जो ऐसे हैं ऐसे ही चलाए चलेंगे, चले मत, बगल वाला देख के तो हड़क जाएगा ना, लगेगा हाँ कुछ है। तो छोटी सेना को बड़ी सेना दिखाना, चार छः से कुछ सेना आगे कर देना, कुछ सेना पीछे कर देना, कुछ सेना वहाँ से कर देना, चार ठो घोड़ा उधर खड़े कर देना कि लगे कि अभी सेना सब आ रही है। इसे कहते हैं कूट युद्ध, इसे कहते हैं आपका कूट युद्ध, ठीक है, कूटनीति पूर्वक युद्ध करना। अगला समझिएगा, जैसे कूट युद्ध में देखिए होता है जो सिखों में एक युद्ध की पद्धति थी जिसे कहते थे ढाई फट युद्ध पद्धति। सिखों में एक युद्ध पद्धति थी, उसका नाम था ढाई फट युद्ध पद्धति। ढाई फट, ढाई फट युद्ध किसका है? सिखों का युद्ध है। यह युद्ध पहली बार कब हुआ था? यह युद्ध पहली बार हुआ है जब मुगल, मुगल, मुगलों में समस खान थे और सिखों के बीच में हुआ था। यह युद्ध था रौहन का युद्ध, रौहन। तो रौहन के युद्ध में पहली बार, रौहन का युद्ध में पहली बार ढाई फट युद्ध का पद्धति सिखों ने किया। ये क्या होता है? ढाई फट युद्ध पद्धति में होता है कि एक बार क्या करना, पहले आक्रमण करना, ठीक है, पहले आक्रमण कर देना, कुछ समय तक लड़ना, पहले आक्रमण करके कुछ समय लड़ना, इसके बाद देखिए स्थिति खराब हो गई तो पीछे भागना, फिर कुछ समय तक पीछे वापस भागना। जब वापस भागेंगे तो यह सेना आपका पीछा करेगी, जब सेना पीछे करेगी तो कुछ सेना आगे रहेगी, कुछ पीछे हो जाएगी, इसकी इसकी सेना फैल जाएगी, विस्तारित हो जाएगी, एक्सटेंडेड हो जाएगी। तो ऐसे कंडीशन में आधा भागना, आधे के बाद फिर वापस आना और तेजी से फिर से प्रहार करना, इसको कहते हैं ढाई फट युद्ध, इसको कहते हैं ढाई फट युद्ध, अढ़ाई युद्ध।
ठीक है, इसको कहते हैं ढाई फट युद्ध पद्धति। यह कहाँ प्रचलित था? सिखों में प्रचलित युद्ध पद्धति है। जैसे छापामार युद्ध पद्धति, ये भी क्या है? एक प्रकार की कूटनीतिक युद्ध है। ठीक है, कूटनीति से जंगलों में रहना, पहाड़ियों पर छिपे रहना, ठीक है, ये सब क्या है? कूटनीतिक युद्ध है। अगला है तीक्ष्ण युद्ध। तीक्ष्ण युद्ध क्या होता है? ऐसी युद्ध पद्धति जिसमें जिसमें षड्यंत्र करना, जिसमें विष का प्रयोग करना, औषधि का प्रयोग करना, आदि चीज़ों का प्रयोग करना, तोड़ मरोड़ करना, हाँ, जहाँ से जैसे हो पाए तो वह क्या कहलाता है? वो कहलाता है तीक्ष्ण युद्ध। ठीक है, तो तीक्ष्ण युद्ध में में बाय हुक are crook किसी भी तरीके से विजय प्राप्त करना, चाहे वह नैतिक हो अनैतिक हो, तो अनैतिक माध्यमों के के द्वारा भी इस विजय प्राप्त करने की प्रक्रिया कहलाती है तीक्ष्ण युद्ध। कौटिल्य कहता है कि युद्ध के लिए सबसे अच्छी स्थिति या सबसे अच्छा ऋतु कौन सा होता है? कहता है यह ऋतु है हेमंत ऋतु। हेमंत ऋतु युद्ध के लिए सबसे अच्छी ऋतु मानी गई है। हेमंत ऋतु सबसे अच्छी युद्ध की, के लिए मानी गई है। अगला जो होता है उसका एक अन्य महत्वपूर्ण है जिसमें काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, वे हैं आपके कौटिल्य के अर्थशास्त्र में गुप्तचर व्यवस्था, इमेजरी सिस्टम। जो गुप्तचर व्यवस्था है, इस गुप्तचर व्यवस्था में जहाँ तक गुप्तचरों की बात है तो याद रखिएगा, गुप्तचरों को कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कहा गया है गूढ़ पुरुष। पूछेगा गूढ़ पुरुष क्या है, तो गूढ़ पुरुष मतलब हो गया आपका गुप्तचर। गुप्तचर, गूढ़ पुरुष मतलब हो गया गुप्तचर। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में इन्हें कहा गया गूढ़ पुरुष। और इन्हें, इन्हें अशोक के अभिलेखों में कहा गया है प्रदेष्टा। अशोक के अभिलेखों में इनको कहा गया है प्रदेष्टा, जबकि स्ट्रैबो ने इनको कहा है, स्ट्रैबो ने इनको कहा है एफोरी। एफोरी क्या है? गुप्तचर। गुप्तचरों को स्ट्रैबो ने, स्ट्रैबो के ग्रंथ का क्या नाम है? जियोग्राफिका। स्ट्रैबो ने कौन सा ग्रंथ लिखा है? जियोग्राफिका। और जियोग्राफिका नाम से चार लोगों ने ग्रंथ लिखा है। जियोग्राफिका नाम से चार लोगों ने ग्रंथ लिखा है, जिनमें पहले नंबर पे आते हैं आपके, अ, फिला, अ, टॉलमी फिलाडेल्फस। जो टॉलमी फिलाडेल्फस ने ग्रंथ लिखा है, यही ग्रंथ जो है जियोग्राफिका जो है, यही पंद्रहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में जाकर जो रेनसा का विकास होता है, उसके बाद जो भौगोलिक खोज की प्रक्रिया शुरू होती है, उन भौगोलिक खोज की प्रक्रिया के अंतर्गत, ठीक है, सबसे ज़्यादा भौगोलिक खोजों को अगर किसी भी घटना से इंस्पिरेशन या प्रेरणा मिली है तो वह है टालमी, टालमी फिलाडेल्फस का ग्रंथ जियोग्राफिका। दूसरा समझिएगा, एक तो ये हो गया, दूसरा ग्रंथ है, एक तो टालमी फिलाडेल्फस ने लिखा पहला ग्रंथ जियोग्राफिका, दूसरा ग्रंथ लिखा स्ट्रैबो ने जियोग्राफिका, तीसरा ग्रंथ लिखा पॉलीबियस ने, पॉलीबियस ने लिखा जियोग्राफिका, और चौथा ग्रंथ लिखा मिलेटस हिकेटस ने, मिलेटस हिकेटस ने, इन्होंने भी जियोग्राफिका नाम से ग्रंथ लिखा। तो चार लोगों ने जियोग्राफिका नाम से ग्रंथ लिखा है। एफोरी हो गया। और यही एरियन ने गुप्तचरों को कहा, कहा है ओवरसियर। एरियन ने गुप्तचरों को क्या कहा है? ओवरसियर। पूछेगा ओवरसियर क्या है, तो ओवरसियर मतलब होते हैं गुप्तचर।
ठीक है, ओवरसीयर मतलब होते हैं आपके गुप्तचर। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो गुप्तचर व्यवस्था का संपादन का कहा गया है कि राजा को गुप्तचर रखना चाहिए। गुप्तचर जो हैं यह राज्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिनका मुख्य कार्य राज्य को सभी प्रकार की घटनाओं का के बारे में जानकारी देना, सभी प्रकार के षड्यंत्रों के बारे में आगामी सूचना देना होता है। तो गुप्तचर व्यवस्था किसी भी राज्य का एक प्रकार से मुख्य आधार होता है। गुप्तचर व्यवस्था के अंतर्गत दो प्रकार के गुप्तचर हमें कौटिल्य के अर्थशास्त्र में मिलते हैं। पहला मिलता है आपका संस्था और दूसरा मिलता है संचरा। संस्था का तात्पर्य होता है जो एक निश्चित स्थान पे, ठीक है, एक निश्चित स्थान, स्थान पे रहकर जो लोग कार्य करते हैं वे कहलाते हैं संस्था। और जो लोग घूम घूम कर एक स्थान से दूसरे स्थान पे, ठीक है, मोबाइल करके, हाँ, रोमिंग करके कार्य करते हैं, ऐसे लोग कहलाते हैं संचरा। अब संस्था और संचरा में कौन कौन लोग आते हैं पूछेगा, निम्नलिखित गुप्तचरों में कौन संस्था में नहीं था या कौन कौन है। तो संस्था के अंतर्गत जो पहला आते हैं वे हैं आपके काप्टिक। काप्टिक संस्था के अंतर्गत आने वाले कौन है? काप्टिक। काप्टिक का मतलब होता है विद्यार्थी। तो पहले हो गए आपके काप्टिक मतलब विद्यार्थी, दूसरे हो गए आपके उदास्थित। उदास्थित, काप्टिक और उदास्थित। जो उदास्थित का मतलब होता है ये होते हैं तपस्वी। तो तपस्वी के बेस पे जो रहे वह हो गया आपका उदास्थित। तो पहला हो गया काप्टिक, दूसरा हो गया उदास्थित, तीसरा हो गया गृहपतिक। गृहपतिक का मतलब हो गया, गृहपति का मतलब हो गया, ठीक है, मतलब हो गया आपका किसान। गृहपति मतलब किसान रूप में जो लोग होते हैं वह गृहपति कहलाते हैं। इसी तरह अगले हो गए जो साधु रूप में होते हैं वे कहलाते हैं तापस। तापस मतलब साधु। याद देखिएगा, उदास्थित मतलब तपस्वी और तापस मतलब साधु, ठीक है। इसी तरह जो वैदेहक होते हैं, वैदेहक, वैदेहक का मतलब होता है व्यापारी। तो जो व्यापारी रूप में कार्य करते हैं वे कहलाते हैं वैदेहक। ये किसके पार्ट हैं? ये सभी पार्ट हैं आपके संस्था के। अब संचरा में आ जाइए, कौन आते हैं? संचरा में आते हैं आपके सत्री, तीक्ष्ण, सत्री, तीक्ष्ण, रसद, वेसैला, वेसैला, पुंशली आदि, ये लोग इसमें आते हैं। अब सत्री मतलब होते हैं जो जादूगर रूप में हो, मैजिशियन हो। अब जो जादू दिखा के सूचनाएं प्राप्त करें, सूचनाएं एक स्थान दूसरे स्थान पे लाकर राज्य को दे, राजा को दे, वे कहलाते हैं आपके सत्री। तीक्ष्ण जो होते हैं बड़े सूरवीर होते हैं, तीक्ष्ण जो होते हैं ये बहुत सूरवीर होते हैं। हाँ, कहा जाता है कि वो कहता है कि ऐसे लोग जो होते हैं इनको, इनके परिवार नहीं होने चाहिए। मतलब ये एक प्रकार से समझिए वर्तमान में या अंडर कवर, अंडर कवर पर्सोनल्स होते हैं, अंडर कवर पुलिस, पुलिस या अंडर कवर जो आपके ब्यूरोक्रेसी होता है उसको कह सकते हैं। रसद जो होते हैं, ठीक है, रसद जो होते हैं ये स्त्री बेस में रहते हैं। स्त्री वेशधारियों को क्या कहते हैं? स्त्री वेशधारियों को हम कहते हैं रसद। जो स्त्री वेश में होता है उसको कहते हैं हम रसद। वेशैला जो महत्वपूर्ण, जो बहुत खतरनाक किस्म के हों, ठीक है, वे कहलाते हैं आपके वेशैला। और पुष्ली का मतलब होता है आपका, पुष्ली का तात्पर्य है कि जब जो हालट्स होती हैं, जो प्रॉस्टिट्यूट्स होती हैं, जब उनको हम गुप्तचर व्यवस्था में समाहित करते हैं, गुप्तचर व्यवस्था में रखते हैं, तो उनको कहते हैं पुष्ली। याद रखिएगा पुष्ली ये हैं। और पेशल रूपा एक शब्द है, कौटिल्य के साथ मिलता है पेशल रूपा। पेशल रूपा का तात्पर्य होता है कि ऐसी प्रॉस्टिट्यूट्स जो मदिरालयों के सामने रहकर कस्टमर्स को अट्रैक्ट करती हैं मदिरालयों में आने के लिए, वे कहलाती हैं पेशल रूपा। जबकि रूपा जीवा जो हैं वे वे होती हैं जो अपने रूप के आधार पे, ठीक है, जिनका रूप ही उनके जीवन का या उनके आजीविका का मुख्य माध्यम होता है, वे कहलाती हैं रूपा जीवा। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में इन सब के बारे में हमें महत्वपूर्ण जानकारी, जानकारी प्राप्त होता है। तो इन सब के माध्यम से, अच्छा अगला देखिएगा, कुछ अन्य जानकारी आप देख सकते हैं, जैसे कौटिल्य के अर्थशास्त्र में सामंत शब्द पहली बार उल्लेख आया है, जहाँ पे सामंत शब्द का अर्थ स्वतंत्र पड़ोसी के रूप लिया गया है। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में सामंत शब्द पहली बार आया है। सामंत जो शब्द है वह फ्यूड, वह फीप से बना है और यह यूरोपीय शब्दावली है, फीप से बना है। फीप मतलब होता है जागीर और फीप होल्डर बना है जागीरदार। तो F I E F fief मतलब होता है जागीर और फीप होल्डर मतलब होता है जागीरदार। जो यूरोपीय अवधारणा है, यूरोप में सबसे पहले सामंतवाद का बीजारोपण होता है। सामंतवाद की प्रक्रिया वहाँ से आगे बढ़ती है, विश्व के अन्य देशों तक प्रभावित करती है। अब भारत में सामंत शब्द पहली बार आता है कौटिल्य के अर्थशास्त्र में। यह आपका साहित्यिक स्रोत है, जबकि आलेखिक स्रोतों में अगर देखा जाए तो सामंत शब्द सबसे पहली बार अनंत वर्मा के <clears throat> बराबर गुहालेख, बराबर गुहालेख कहाँ पे है? बिहार में है, जिसे कौटिल्य, जिसे अशोक के अभिलेखों में खलती पर्वत कहा गया है। तो यह बराबर गुहालेख में, बराबर पहाड़ी में यह जो अभिलेख मिला है अनंत वर्मा का, उसमें उनके पिता को सामंत चूड़ामणि कहा गया है। वहाँ से हमें सामंत शब्द का पहली बार उल्लेख अभिलेखों मिलता है। इसी के साथ साथ गुप्त शासक वैन्यगुप्त का जो अभिलेख है 507 ईस्वी का, इसमें भी हमें पहली बार सामंत शब्द के साथ साथ महासामंत शब्द पहली बार मिलता है। वैन्यगुप्त का अभिलेख है गुणायधर अभिलेख। तो वैन्यगुप्त के गुणायधर अभिलेख में, में सामंत के साथ साथ महासामंत शब्द भी मिलता है। तो महासामंत शब्द पहली बार गुणायधर अभिलेख में और सामंत शब्द पहली बार अभिलेख अनंत वर्मा के बराबर गुहालेख में मिलता है। लेकिन अगर ऑप्शन में अनंत वर्मा का बराबर गुहालेख नहीं रहेगा तो दोनों का आंसर सही होगा गुणायधर अभिलेख जो वैन्यगुप्त का है 507 ईस्वी का। ठीक है, तो यह हमको मिलता है। इसी तरह अगला समझिएगा कि कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में देवदासियों के प्रथा, देवदासी प्रथा के बारे में विस्तृत जानकारी दिया। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में अर्थशास्त्र में अन्य महत्वपूर्ण तत्व दास प्रथा पर चर्चा किया। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में नौ प्रकार के दासों का उल्लेख किया है। दास प्रथा के अंतर्गत नौ प्रकार के दासों का उल्लेख किया है। इसी तरह कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो विष्ट या बेगार प्रथा का हमको उल्लेख मिलता है, विष्ट या बेगार प्रथा का पहली बार अभिलेख, पहली बार साहित्यिक वर्णन हमको इसी ग्रंथ में मिलता है, लेकिन कृषि के क्षेत्र में नहीं, कृषि के क्षेत्र में, कृषि के कृषि के लिए या कृषि कृषि प्रक्रिया के अंतर्गत जो विष्ट या बेगार प्रथा का, जिसे कहते हैं हम अनपेड लेबर या इसको कहते हैं इनवॉलेंट्री इनवॉलेंट्री लेबर या इसको कहते हैं हम फोर्स्ड लेबर, इसके बारे में जो पहली जानकारी हमको मिलती है मिलती है खासकर साहित्यिक स्रोतों में, वह हमको मिल रही है कहाँ पे, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में। लेकिन कौटिल्य ने कृषि के लिए इसका प्रयोग नहीं किया है। कौटिल्य ने इसका लिए मुख्यतः प्रयोग मापने में, तौलने में, पेराई करने में आदि में किया है और कृषि के क्षेत्र में इसका पहली बार प्रयोग किया है वात्स्यायन के कामसूत्र में मिलता है, जब कृषि में बेगार या बेगारी या विष्टि लेने का उल्लेख मिलता है। और अभिलेखों में विष्टि या बेगार प्रथा का जो पहली बार वर्णन मिलता है वह मिलता है रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख, जिसे गिरनार अभिलेख भी हम कहते हैं। लेकिन यहाँ याद रखिएगा, कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में, कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में में विष्ट या बेगार प्रथा प्रथा का भी निरीक्षण करने के लिए एक अधिकारी की नियुक्ति किया है या एक अधिकारी की बात किया है, जिसे कहा गया है विष्टि बंधकी। तो विष्टि बंधकी क्या है? विष्टि बंधकी एक अधिकारी है, विष्टि बंधकी। तो यह क्या है? विष्टि बंधकी एक अधिकारी है जो बेगार प्रथा को देखता है, वह कैसे चल रहा है, क्या कर रहा है, उसके बारे में बात कर रहा है। इसी तरह याद रखिएगा, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में विवाह विच्छेद को, ठीक है, विवाह विच्छेद को मोक्ष कहा गया है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में विवाह विच्छेद को मोक्ष कहा गया है। मोक्ष क्या है? विवाह विच्छेद, ठीक है। इसी तरह समझिएगा, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कहीं भी जैनियों का उल्लेख नहीं मिलता है। जैन शाखा का उल्लेख कौटिल्य के अर्थशास्त्र में नहीं मिलता है, न चंद्रगुप्त मौर्य का नाम मिलता है। जहाँ तक, जहाँ तक तनख्वाहों की बात है या वेतन की बात है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में 48 पण से लेकर अड़तालीस हज़ार पण तक, 48 पण से लेकर अड़तालीस हज़ार पण तक की मुद्रा, ठीक है, को वेतन के रूप में उल्लेखित मिलता है। शासन प्रशासन में तो बहुत सारे अध्यक्षों का, अमात्यों के बारे में जानकारी मिलती है, तो इन सब विस्तृत जानकारी हमको कौटिल्य के अर्थशास्त्र में अर्थशास्त्र में प्राप्त हो रही है। तो कुल मिला के जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है यह प्राचीन भारतीय शासन प्रशासन, विधि शासन और राज शासन की स्थापना के लिए महत्वपूर्ण स्रोत माना सकता है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में हमें प्रॉब्लम यह है, कौटिल्य देखो एक तरफ तो कौटिल्य, कौटिल्य जनहित की बात करते हैं, कौटिल्य जन कल्याण की बात करते हैं, लेकिन आगे चल के कौटिल्य कई कई जगह पे हीगल की तरह अतिराष्ट्रवादी भी दिखाई देते हैं। जब वो कहते हैं कि एक परिवार बचाने के लिए एक व्यक्ति का बलिदान दिया सकता है, एक गांव बचाने के लिए एक परिवार का बलिदान दिया सकता है, एक क्षेत्र बचाने के लिए एक गांव का बलिदान दिया सकता है और एक राष्ट्र बचाने के लिए एक क्षेत्र का बलिदान दिया सकता है। यह भी हमें महत्वपूर्ण जानकारी वो मिल रही है। तो यहाँ पे मानव अधिकारों को सीमित किया भी गया है, ठीक है, तो यह भी हमको जानकारी मिलती है। दूसरी प्रॉब्लम यह है, कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है यह पूरी तरह से, पूरी तरह से, से एक्सेसिव सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर की बात करता है। जो एक्सेसिव सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर है वह अतिशय केंद्रीकरण की प्रवृत्ति को दर्शाता है, जिसमें केंद्रीय सरकार का शासन प्रशासन के सभी अवयवों पे जो आ, जो सभी एलिमेंट्स हैं, elements of, of, of kingships, elements of states जो हैं, उन सभी स्थितियों पे, सभी अवयवों पे, सभी एलिमेंट्स पर केंद्रीय सत्ता का अधिकार की बात करते हैं। तो इस प्रकार से अति, यह कौटिल्य जो हैं यह पूरी तरह से एक प्रकार से अति केंद्रीकरण की प्रवृत्ति उनके अर्थशास्त्र में हमको दिखाई पड़ती है, ठीक है, जो वास्तव में वह भी आज के दौर में लोकतांत्रिकरण की प्रक्रिया के विपरीत मानी जा सकती है थोड़ी बहुत मात्रा में। लेकिन हमें यह बात भी ध्यान रखना चाहिए कि कौटिल्य का अर्थशास्त्र का जो रूप, जो मूल्यांकन हो, जो उसका एनालिसिस हो, वह हमको उसी परिवेश में देखना चाहिए वर्तमान इक्कीसवीं सदी के कॉन्स्टिट्यूशन को, संविधान को दृष्टिकोण बना के, वर्तमान इक्कीसवीं सदी के चश्मे को पहन के अगर हम कौटिल्य के एरा को, कौटिल्य के टाइम की व्याख्या करना करना का प्रयास करेंगे करने का, तो निश्चित तौर से वह भी कौटिल्य के साथ और उनकी अर्थशास्त्र के साथ जो होगा वह उचित नहीं होगा, वह उनका मूल्यांकन कभी सम्यक रूप से नहीं किया सकता है। तो उस दौर में अगर देखिए तो उस दौर में जब साम्राज्यवाद और महत्वाकांक्षा एक मुख्य आधार थी, कोई अंतर्राष्ट्रीय नियम कानून नहीं बने थे, कोई भी उस समय तक शांति के प्रयास के रूप में कोई अभी संस्थागत ढांचे का विकास नहीं हुआ था और ऐसी कंडीशन में एक मजबूत राष्ट्र की आवश्यकता बहुत ज़रूरी था। एक मजबूत राष्ट्र की आवश्यकता, एक मजबूत शासन प्रशासन की आवश्यकता भी समय की डिमांड थी। तो इस दृष्टिकोण से कौटिल्य में कुछ खामियां हो भी सकती हैं, लेकिन लेकिन समकालीन परिवेश में कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है वह पूरी तरह से प्रासंगिक था और वह प्रासंगिकता उसमें से अनेक तत्व जो हैं वर्तमान परिप्रेक्ष्य तक स्वीकार किए जा सकते हैं, वर्तमान परिप्रेक्ष्य तक उसे हम इमिटेट कर सकते हैं, उससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो इसके माध्यम से कौटिल्य के अर्थशास्त्र की प्रासंगिकता आज भी आज भी आज भी प्रासंगिक है। उनकी जो प्रासंगिकता है वह आज भी मूल्यवान है, मूल्यपरक है, वैल्यूएबल है। तो यह कौटिल्य के अर्थशास्त्र का मुख्य महत्व है।